दोस्तों, क्या आप भी रोज़ सुबह यही सोचते हैं कि आज नाश्ते में क्या बनाएं जो जल्दी बन जाए और खाने में टेस्टी भी लगे? तो चलिए आज मैं एक ऐसी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप सूजी और जितना हमें सूजी लेना है उसका आधा हमें यहाँ पे दही लेना है। तो मैंने दो कप सूजी डाला है, इसलिए मैंने एक कप इसमें दही डाल दिया है और उतना ही हम इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप पानी डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम एक चम्मच से मिक्स कर देंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको फूलने के लिए हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है, उसमें डालना है दो चम्मच तेल। तेल डालने के बाद इसमें डालना है थोड़ी सी राई। उसके बाद कटी हुई प्याज डाल देंगे और दो हरी मिर्च मैंने यहाँ पे काट के डाल दिया है। तो अब प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक हमें भून लेना है। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, बस एक मिनट के लिए इसे हल्का सा भून लेना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मटर। अब मटर को भी पका लेंगे हम। तो ये हरी मटर है इसलिए बहुत ही जल्दी ये पक जाती है। तो एक से दो मिनट में अच्छे से ये पक जाएगी। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ मैंने एक टमाटर को काट करके डाला है और टमाटर को भी सॉफ्ट कर लेंगे। टमाटर डालने के बाद हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो यहाँ मैंने आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है और आधा चम्मच इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर। अब मसाले को भी भून लेंगे और टमाटर को भी पक जाने देंगे। तो देखिए टमाटर पक गया है। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसको मिक्स कर देंगे। और इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे मैश किए हुए आलू। तो यहाँ मैंने दो आलूओं को मैश करके इसमें डाला है। तो इसको भी हम मिक्स कर देंगे। तो इसको ऐसे ही कंटिन्यू चलाते हुए हमें मिक्स कर देना है। तो एक से दो मिनट के लिए ऐसे हम चलाते रहेंगे, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बढ़िया से स्टफिंग हमारी बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए ये बढ़िया से मिक्स हो गया है और चटपटी सी स्टफिंग बन के रेडी हो गई है। तो अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे और तब तक हम सूजी वाला बैटर चेक कर लेते हैं। तो देखिए सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है और इसने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और ये काफ़ी ज़्यादा ये थिक हो गया है। तो अभी इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, आधा कप इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद फिर से इसको मिक्स कर लेंगे। तो चम्मच से इसको चलाते हुए अच्छा सा इसका बैटर तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसका बैटर तैयार करके रख लिया है और इतना गाढ़ा बैटर होना चाहिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे इनो। तो इनो की आधे पैकेट हम इसमें डाल देंगे। इनो ना हो तो आप इसमें खाने वाला सोडा भी डाल दीजिए। उसके ऊपर से हम डालेंगे एक चम्मच पानी और इसको एक्टिवेट कर लेंगे। उसके बाद चम्मच से हम एक ही साइड में इसको मिक्स कर लेंगे। तो हम सूजी का कोई भी नाश्ता बनाते हैं तो उसमें खाने वाला सोडा या तो इनो ज़रूर डालते हैं। तो देखिए इसको मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम रखेंगे एक सैंडविच पैन।
और इसके ऊपर से लगा देंगे हम तेल। तो आप एक ब्रश ले लीजिए या तो चम्मच ले लीजिए, उससे इसमें लगा दीजिए तेल। और तेल लगाने के बाद इसके ऊपर से हम डालेंगे सूजी वाला बैटर। तो एक चम्मच मैंने बैटर डाल दिया है और इसको मैंने फैला दिया है। उसके ऊपर से हम जो आलू फ्राई किए हैं उसकी टिक्की बना लेना है और इसमें रख देना है। और रखने के बाद इसके ऊपर से हम फिर से बैटर डाल देंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे। तो आप एक से दो चम्मच इसमें बैटर डाल दीजिए और इसको अच्छे से कवर कर दीजिए। और इसको कवर करने के बाद इसके ऊपर से आप कोई प्लेट या तो कोई लिड रख दीजिए और इसको नीचे से पक जाने दीजिए। जब ये नीचे से पक जाएंगे उसके बाद इसको हम पलट देंगे और पलटने के बाद इसमें हम लगा देंगे तेल। तो ब्रश से इसमें अच्छे से तेल लगा देंगे और तेल लगाने के बाद फिर से हम इसको पलट देंगे और पलटने के बाद फिर इसके ऊपर से हम तेल लगा देंगे। तो बस थोड़ा सा तेल लगाना है हमें और तेल लगाने के बाद दोनों तरफ से हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो एक नाश्ता बनाने में हमें पाँच से छः मिनट लगता है और उतने में ये नाश्ता काफ़ी अच्छा बन के रेडी हो जाता है। तो देखिए इसको मैंने दोनों तरफ से सेक लिया है। अब इसको हम सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेंगे। उसके बाद इसको हम कट कर लेंगे। इस रेसिपी को आप बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं, सुबह के नाश्ते के लिए बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी ये बन जाती है और खाने में टेस्टी भी लगती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।